HRSV education and motivation YouTube channel पर एक बार फिर से स्वागत है साथियों। जैसा कि साथियों, विद्यालय आधारित आकलन मॉड्यूल सात तीसरे चरण का प्रशिक्षण प्रारंभ है, जो गतिविधि दो और छः पर आधारित प्रश्नोत्तरी पर यह वीडियो बनाया गया है, जो आपको संपूर्ण प्रश्नोत्तरी के आंसर यहाँ पर मिल जाएंगे। निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत आप ध्यान से देखिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करिएगा, ताकि इससे आपको संपूर्ण हल मिल सकता है। शिक्षक साथियों, एक बार HRSV education and motivation YouTube channel पर फिर से आपका स्वागत है। जैसा कि साथियों, मॉड्यूल सेवन विद्यालय पर आधारित आकलन कोर्स पर गतिविधि दो पर आधारित प्रश्नों को यहाँ पर आपको बताया जाएगा, जो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, स्किप वीडियो को मत करिएगा, ताकि यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण गतिविधि प्रश्नोत्तरी आपको बताया जाएगा। अपनी समझ की जांच करें, सही विकल्प चुनें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सीखने के लिए मूल्यांकन में समय पाठ्यक्रम सॉरी समग्र पाठ्यक्रम अपेक्षाओं का मूल्यांकन किया जाता है। यह सही है या गलत? यह गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोर्टफोलियो परीक्षाओं सॉरी पोर्टफोलियो परीक्षणों और परीक्षाओं, प्रदर्शनियों, उपलब्धि प्रस्तुतियों, सिमुलेशन सीखने के रूप में मूल्यांकन के उदाहरण हैं। यह गलत ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन वही सेम है। अगला क्वेश्चन है, स्वमूल्यांकन और सहकर्मी मूल्यांकन कौशल का विकास सीखना के मूल्यांकन में आता है। यह गलत है। स्वमूल्यांकन और सहकर्मी मूल्यांकन कौशल का विकास सीखने के मूल्यांकन पे नहीं आता है, इसलिए विकल्प सेकंड करेक्ट होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के लिए मूल्यांकन में शिक्षक अपनी योजनाओं को समायोजित करते हैं और सुधारात्मक शिक्षण में संलग्न होते हैं। यह ऑप्शन सही है। इस प्रकार से स्कोर आपका फाइव, पाँच में से पाँच हो गया। गतिविधि छः पर आधारित प्रश्नोत्तरी यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, जो कि अपनी समझ की जांच करें कि कौन सा उत्तर कहाँ पर सही होगा, सही विकल्प चुनना है। विद्यार्थियों को अपने स्वयं के कार्यों के साथ-साथ अपने साथियों के मूल्यांकन के लिए पर्याप्त अवसर नहीं दिए जाने की आवश्यकता है। विद्यार्थियों को अपने स्वयं के कार्यों के साथ-साथ अपने साथियों के मूल्यांकन के लिए पर्याप्त अवसर नहीं दिए जाने की आवश्यकता है। ये गलत है, ये ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, क्षेत्र का दौरा, सर्वेक्षण, कला कार्य जैसे मॉडल बनाना, रंगोली बनाना, प्रयोग, परियोजनाएं आदि समूह कार्य की मांग करते हैं और प्रक्रिया कौशल के साथ-साथ सामाजिक कौशल का आकलन करने के लिए उत्कृष्ट अवसरों के रूप में उपयोग किया जा सकता है। यह ऑप्शन सही है। First option is the correct answer. Next question, portfolio से माता-पिता अपने अभिभावकता की क्षमताओं और उनकी साथियों के बारे में जान सकते हैं जिनकी वे अनदेखा करते हैं, और प्रतिक्रिया के साथ-साथ अब वे अपने बच्चों को प्रगति के लिए समर्थन कर सकते हैं। यह ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रूब्रिक्स में गैर लचीलेपन और अनुकूलनशीलता होती है जो बहुत कम अन्य मूल्यांकन उपकरण के पास होती है। यह ऑप्शन गलत है। गलत का टिक करेंगे, ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रूबिक कार्ड कई कार्यों पर छात्रों का आकलन करने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानदंडों का एक व्यापक समूह है। एक रूबिक कई कार्यों पर छात्रों का आकलन करने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानदंडों का एक व्यापक समूह है। ये ऑप्शन सही है या गलत है? सोचिए साथियों, यह गलत ऑप्शन करेक्ट होगा। अब स्कोर चेक करते हैं सबमिट करने के बाद साथियों, तो यहाँ पाँच पे पाँच क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं। साथियों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, गणित में सीखने की अक्षमता का आकलन निम्नलिखित परीक्षणों में से किसके द्वारा उचित रूप से किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर एक, अभिक्षमता परीक्षण, एप्टीट्यूड टेस्ट। ऑप्शन बी, नैदानिक परीक्षण। ऑप्शन सी, छानबीन स्क्रीनिंग परीक्षण। ऑप्शन डी, उपलब्धि अचीवमेंट परीक्षण। गणित में सीखने की क्षमता का आकलन निम्नलिखित में से नैदानिक परीक्षण आंसर करेक्ट होगा, option number B. And next question, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित कर पढ़ती पढ़ती है, फिर छात्रों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाते हुए समायोजित करती हैं। वह कर रही हैं। एक शिक्षिका हैं, कार्य योजना के तहत सीखने के रूप में आकलन, ऑप्शन बी सीखने का आकलन, ऑप्शन सी सीखने पर आकलन, ऑप्शन डी सीखने के लिए आकलन। तो साथियों, एक शिक्षक कक्षा के कार्य को एकत्रित कर पढ़ाती हैं और फिर छात्रों की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अगले पाठ की योजना बनाते हुए समायोजित करती हैं। सीखने के लिए आकलन, यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर टू का। एंड थर्ड नंबर क्वेश्चन में सतत और व्यापक आकलन आवश्यक है। सतत और व्यापक आकलन में क्या आवश्यक है? ऑप्शन ए शिक्षा बोर्ड की जवाबदेही को कम करने के लिए, ऑप्शन बी शिक्षण के साथ परीक्षणों को सुधारने या फाइन ट्यूनिंग के लिए, ऑप्शन सी ये समझा समझना के लिए कि कैसे अधिगम को अवलोकन, रिकॉर्ड और बेहतर बनाया जा सकता है। अधिक बार बार त्रुटियों की तुलना में कम बारंबार त्रुटियों को ठीक करने के लिए व्यापक और सतत आकलन हेतु आवश्यक है यह समझना कि कैसे अधिगम को अवलोकन, रिकॉर्ड और बेहतर बनाया जा सकता है। Option C is the correct of this question. निम्नलिखित में से कौन सा एक उपर्युक्त प्रारंभिक आकलन कार्य नहीं है? प्रारंभिक आकलन एस्टिमेशंस कार्य नहीं है। ऑप्शन ए खुले ओपन एडेड प्रश्न, सेकंड परियोजना प्रोजेक्ट पर आधारित प्रश्न, तीसरा अवलोकन, चौथा छात्रों की रैंकिंग। छात्रों की रैंकिंग प्रारंभिक आकलन कार्य नहीं है, ये छात्रों की रैंकिंग अंतिम आकलन में आता है, इसलिए option D is the correct answer होगा। कक्षा में समूह गतिविधियों द्वारा छात्रों में निम्नलिखित में से किसे विकसित किया जाता है? कक्षा में समूह गतिविधियां जो ग्रुप एक्टिविटीज करवाई जाती हैं उनमें से सहयोग, अनुशासन, नेतृत्व की भावना, उत्साह की भावना। तो कक्षा में ग्रुप एक्टिविटीज कराने के लिए निम्नलिखित में से किसे विकसित किया जा सकता है? यहाँ कोऑर्डिनेशंस होना अति आवश्यक है। जब कोऑपरेशंस होगा तो ही हम यहाँ पे सामूहिक गतिविधियाँ करवा सकते हैं। अनुशासन, नेतृत्व क्षमता की भावना, उत्साह की भावना, ये विकल्प करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र अधिगम मानदंड या बेंचमार्किंग हिस्सा हैं। लर्निंग मेजरमेंट बेंचमार्किंग के हिस्सा हैं छात्र। सीखने पर आकलन, सीखने के रूप में आकलन, सीखने के लिए आकलन, सीखने का आकलन। छात्र अधिगम मापदंड मानदंड बेंचमार्किंग हिस्सा हैं। सीखने का आकलन, option D is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सी विद्यालय आधारित आकलन एस बी ए की मुख्य विशेषता है? एस बी ए का फुल फॉर्म होता है साथियों school based estimation, school based estimation. तो यहाँ पर विद्यालय आधारित आकलन एस बी ए की मुख्य विशेषता प्रशिक्षण, ड्रिल आधारित गतिविधि, योग्यता आधारित गतिविधि, सामग्री आधारित गतिविधि, शिक्षक केंद्रित गतिविधि, विद्यालय आधारित आकलन। एसबीए की मुख्य विशेषता योग्यता आधारित गतिविधि है, एलिजिबिलिटी टेस्ट बेस्ड एक्टिविटीज है। यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकलन का उद्देश्य क्या है? किसी चीज़ की गुणवत्ता के बारे में निर्णय लेना, किसी एक विषय में छात्र का परीक्षण करना, छात्रों की उपलब्धियों का आकलन करना, किसी छात्र को अंक प्रदान करना। यहाँ पर आकलन की बात हो रही है, ना कि छात्रों की हो रही है। तो आकलन किसी भी वस्तु का किया जा सकता है। किसी चीज़ की गुणवत्ता के बारे में निर्णय लेना, यह आकलन का मुख्य उद्देश्य है। Option A is the right answer. Next question, निर्देश के अंत में उपलब्धि का आकलन करना सीखने के रूप में आकलन है, नैदानिक आकलन है, सीखने का आकलन है, सीखने के लिए आकलन है। निर्देश के अंत में उपलब्धि का आकलन है, अचीवमेंट का आकलन है। यहाँ सीखने का आकलन कि बच्चों ने कितना किसी चीज़ को रिक्वायर किया, सीखा कितना, लर्न हुआ, यहाँ पर सीखने का आकलन से संबंधित उपलब्धि का आकलन है। Option C is the correct answer. Next question, अधिगम को अनुवीक्षक आकलन हिस्सा है। अधिगम का अनुवीक्षक आकलन हिस्सा है। सीखने का आकलन का, सारांशित आकलन का, नैदानिक आकलन का, रचनात्मक आकलन का। यह आकलन के चार प्रकार हैं, जिनमें से अधिगम का अन्वीक्षक आकलन रचनात्मक आकलन का हिस्सा है। यहाँ चौथा ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह से हमने यहाँ पे सबमिट किया साथियों, तो टेन बाई टेन, दस में से दस क्वेश्चन यहाँ पर करेक्ट हुए, तो हंड्रेड परसेंट आपने इसका जवाब दिया। साथियों, यह वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो के अंत में लाइक ज़रूर करें और साथियों को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक साथियों को इस प्रशिक्षण को मॉड्यूल सेवन करने में।